नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन को ईडी भेज सकती है दूसरा समन, सात दिसंबर को पूछताछ। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी की ओर दूसरी बार समन भेजने की तैयारी है। मिली जानकारी के अनुसार हेमंत सोरेन को ईडी सात दिसंबर को पूछताछ के लिए बुला सकती है। इससे पहले हेमंत सोरेन से पहले राउंड की पूछताछ हो चुकी है। ईडी ने सत्रह नवंबर को Ranchi के स्थानीय कार्यालय में हेमंत सोरेन से लगभग दस घंटे तक की पूछताछ की। सूचना यह भी है कि नेताओं व नौकरशाहों के करीबी विशाल चौधरी की गिरफ्तारी हो सकती है। विशाल की गिरफ्तारी की संभावना मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ के पहले ही जताई जा रही है। बता दें कि विशाल चौधरी पर अवैध खनन के काले धन को निवेश करने का आरोप है। बता दें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की गिरफ्तारी उन्नीस जुलाई को हुई थी। आठ जुलाई को पंकज मिश्रा के घर पर छापेमारी के दौरान ईडी को सीएम हेमंत सोरेन के बैंक खाते से जुड़ा चेकबुक मिलने की सूचना है। गढ़वा से मुखिया पंद्रह हजार रुपया घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार। Jharkhand के गढ़वा जिले के श्री बंशीधर नगर प्रखंड अंतर्गत कोलझिक्की पंचायत के मुखिया अजय प्रसाद गुप्ता को शुक्रवार की दोपहर करीब 12 बजे पंद्रह हजार रुपये रिश्वत लेते मेदिनीनगर पलामू से आईएसबी की टीम ने रंगे हाथ धर दबोचा है। आवश्यक प्रक्रिया पूरी करने के बाद एसीबी की टीम मुखिया को गिरफ्तार कर अपने साथ मेदिनीनगर ले गई। अजय प्रसाद गुप्ता रमना बाजार में एक चाय दुकान पर कोइंदी निवासी नसबुलेन अंसारी से पंद्रह हजार रुपये रिश्वत ले रहा था। इस संबंध में एसीबी से शिकायत करने वाले कोइंदी निवासी नसबुलेन अंसारी ने बताया है कि कोइलझिकी पंचायत के कोइंदी अल्पसंख्यक टोला में आंगनबाड़ी भवन निर्माण की स्वीकृति मिली है। उक्त योजना में नसबुलेन की पत्नी सहाना बीबी मेट है। योजना निर्माण के लिए कार्यदेश पंजी पर मुखिया अपना हस्ताक्षर करने के लिए सहाना बीबी से पंद्रह हजार रुपये रिश्वत मांग रहा था। गर्ल्स हॉस्टल में आग की घटना के लिए हेमंत सरकार जिम्मेदार, बाबूलाल मरांडी। Jharkhand की उपराजधानी dumka में आदिवासी गर्ल्स हॉस्टल में आग लगने की घटना पर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी की प्रतिक्रिया सामने आई है। बाबूलाल मरांडी ने इस घटना के लिए राज्य की हेमंत सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। बाबूलाल मरांडी ने दावा किया है कि 20 छात्राओं की क्षमता वाले हॉस्टल में 40 छात्राओं को रखा गया था। उन्होंने कहा है कि भगवान का शुक्र है कि किसी बच्ची को कुछ नहीं हुआ। बता दें कि घटना शुक्रवार सुबह की है। घटना उस वक्त घटी जब छात्राएं छोटे गैस सिलेंडर में खाना बना रही थी।
जाली प्रमाण पत्र पर सेवा दे रहे कई पारा शिक्षक। Jharkhand के सहायक अध्यापक पारा शिक्षक जाली सर्टिफिकेट पर भी काम कर रहे हैं, इसका खुलासा होने लगा है। इसी वजह से कोई नौकरी छोड़ रहा है तो कोई अपने प्रमाण पत्रों की जांच ही नहीं करा रहा। सर्टिफिकेट जांच की प्रक्रिया अप्रैल से शुरू हुई है, तब से 232 पारा शिक्षकों ने नौकरी छोड़ दी है। वहीं 170 ने सर्टिफिकेट ही जमा नहीं कराया। इसका खुलासा गुरुवार को शिक्षा विभाग में आयोजित बैठक में हुआ है। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने बताया है कि बैठक में यह तथ्य सामने आया है कि जाली प्रमाण पत्रों पर काम कर रहे पारा शिक्षक सर्टिफिकेट जांच से पहले ही नौकरी छोड़ रहे हैं। अब तक 232 ने नौकरी छोड़ी है, इनकी संख्या बढ़ने की संभावना है। बुढ़ा पहाड़ से दर्जन भर केन बरामद। नक्सलियों से मुक्त कराए जाने के बाद बुढ़ा पहाड़ में चलाए जा रहे सर्च अभियान में पुलिस को नक्सलियों द्वारा छोड़कर भागे गए गोला बारूद की बरामदगी को लेकर सफलता का दौरा जारी है। गुरुवार को Jharkhand police, Jharkhand jaguar cobra battalion एवं सीआरपीएफ के संयुक्त अभियान में बुढ़ा पहाड़ के Jharkhand एवं छत्तीसगढ़ की सीमा से सटे जंगली क्षेत्र में नक्सलियों द्वारा छिपा कर रखे गए दर्जन भर केन बम बरामद किया गया। पुलिस ने बरामद सभी केन को पूरी तरह से सतर्कता बरतते हुए घने जंगल में विशेषज्ञ की उपस्थिति में डिफ्यूज कर दिया है। बताया जा रहा है कि डिफ्यूज करने के दौरान केन की आवाज़ से कुछ देर के लिए उक्त क्षेत्र दहल उठा है। मुख्यमंत्री पशुधन योजना में विभाग ने किए बदलाव। मुख्यमंत्री पशुधन योजना के अनुदान में इस बार विभाग ने बदलाव किए हैं। वर्तमान वित्तीय वर्ष में पचहत्तर से लेकर नब्बे फीसदी तक अनुदान का प्रावधान कर दो गाय से लेकर पाँच व दस गाय भैंस वाली मिनी डेयरी प्लांट के लिए आवेदन मांगा है। इसके अलावा खोया मेकिंग, पनीर मेकिंग प्लांट से लेकर हस्त चेफ कटर, बिजली से चलने वाली चीफ कटर मशीन तथा गाय के लिए मैट आदि भी अनुदान राशि पर दी जाएगी। दरअसल पिछले वित्तीय वर्ष में मुख्यमंत्री पशुधन योजना में पचास फीसदी तक अनुदान का प्रावधान होने के कारण योजना में लाभुक रुचि नहीं ले रहे थे। अब इस कारण इस वर्ष विभाग ने योजना को अपडेट कर लॉन्च किया है। dumka के एसपी कॉलेज महिला हॉस्टल में गैस सिलेंडर फटा। dumka नगर थाना क्षेत्र के करहड़ी बिल राम रतन सिंह रोड स्थित एसपी कॉलेज के महिला छात्रावास में शुक्रवार की सुबह खाना बनाने के दौरान गैस सिलेंडर में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते आग की लपट पूरे कमरे में फैल गई। सिलेंडर ब्लास्ट करने से कमरे में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया। अगलगी की घटना से छात्रावास में भगदड़ मच गई। इसमें एक छात्रा घायल हो गई है, जिसे अस्पताल में भर्ती कराया गया। छात्र नेता श्यामदेव हेम्ब्रम ने छात्रावास में कुक बहाल करने की मांग की। सड़क जाम कर उन्होंने विरोध प्रदर्शन भी किया है।
केंद्र की बजट पूर्व चर्चा आज Jharkhand के वित्त मंत्री व मुख्य सचिव दिल्ली। जीएसटी कंपनसेशन बंद होने से Jharkhand सरकार को हर वर्ष चार पॉइंट पाँच हजार करोड़ रुपए का नुकसान हो रहा है। राज्य भारत सरकार से अगले पाँच वर्षों तक जीएसटी कंपनसेशन जारी रखने की मांग करेगा। शुक्रवार को दिल्ली में केंद्र सरकार ने बजट पूर्व चर्चा के लिए सभी राज्यों की बैठक बुलाई है। बैठक में हिस्सा लेने के लिए वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव और प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह दिल्ली गए हुए हैं। वह राज्य की ओर से भारत सरकार को मांगों से अवगत कराते हुए बेहतर वित्तीय स्थिति के मद्देनजर सुझाव प्रस्तुत करेंगे। इसी वर्ष जून माह में जीएसटी कंपनसेशन बंद होने के बाद राज्य के वित्तीय हालात से केंद्र को अवगत कराएँगे। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान कोई भी सरकार नहीं लागू कर सकती, सरजू राय। डिमना रोड में भाजमो मानगो नगर निगम समिति की गुरुवार को संपन्न बैठक में मानगो नगर निगम के चुनाव पर भी चर्चा की गई। बैठक में विधायक सरजू राय ने कहा है कि उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय नीति हवा में बनाई जा रही है। कहा जा रहा है कि जिसके पास उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान नहीं है वह स्थानीय नहीं है। राज्य में बहुसंख्य आबादी अस्सी प्रतिशत है, उनके हित की बात हो लेकिन बीस प्रतिशत की हकमारी नहीं होनी चाहिए। जो लोग पचास से सत्तर वर्षों से यहाँ रह रहे हैं, विभिन्न राज्यों से आकर यहाँ बसे हैं, उनके हितों की रक्षा करेंगे। दो हज़ार के बाद जो यहाँ रह गया वह झारखंडी है। जैसे पहले बिहार में Jharkhand था, उसी प्रकार Jharkhand में भी आज एक बिहार बसता है। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान कोई भी सरकार लागू नहीं कर सकती। हाई कोर्ट के पाँच जजों की बेंच ने विस्तार में इस बात को कहा है। हजारीबाग से 40 केजी का केन बम बरामद। Jharkhand की हजारीबाग पुलिस को नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने गुप्त सूचना पर कार्रवाई कर नक्सलियों द्वारा झाड़ी में छिपाकर रखे गए 40 किलोग्राम का केन बरामद कर लिया है। नक्सलियों ने पुलिस को नुकसान पहुँचाने के उद्देश्य से केन को छिपा कर रखा था। हालाँकि पुलिस को इसकी गुप्त सूचना मिल गई थी और बड़ी साजिश नाकाम हो गई। बता दें, विष्णुगढ़ पुलिस ने नक्सलियों से 26 पोस्टर भी बरामद किए हैं। नगर निकाय चुनाव को लेकर सरजू राय ने सरकार पर लगाया गंभीर आरोप। विधायक सरजू राय ने कहा है कि सरकार के एक मंत्री अपने परिवार के लाभ के लिए मुख्यमंत्री पर दबाव डालकर संविधान के प्रावधानों के खिलाफ नगर निकायों का चुनाव रोकने की कोशिश कर रहे हैं। अड़तालीस नगर निकायों का चुनाव कराने का राज्यपाल से अनुमोदन मिलने के बावजूद साजिश के तहत सरकार ने अड़तालीस में से केवल एक छियालीस नगर निकायों में ही चुनाव कराने का प्रस्ताव राज्यपाल को भेजा, जिसे अनुमोदन भी मिल चुका है। विधायक सरजू राय ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को इसका कारण बताना चाहिए कि मानगो नगर निगम और जुगसलाई नगर परिषद का चुनाव कराने का प्रस्ताव उन्होंने राज्यपाल के पास अनुमोदन के लिए क्यों नहीं भेजा। ऐसी कौन सी परिस्थिति आ गई कि दोनों निकायों में चुनाव नहीं कराना राज्य सरकार ने उचित समझा है।
Ranchi के मेन रोड में अतिक्रमण हटाओ अभियान। राजधानी Ranchi के मेन रोड में Ranchi नगर निगम और ट्रैफिक पुलिस के द्वारा शुक्रवार की सुबह अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया गया। फुटपाथ पर दुकान लगाने वाले दर्जनों दुकानदारों का सामान जब्त कर लिया गया। इसके अलावा कई वाहनों को भी जब्त किया गया जो सड़क के किनारे खड़े थे। निगम का कहना है कि मेन रोड में फुटपाथ दुकानदारों का कब्जा हो गया था, इस वजह से यातायात प्रभावित हो रहा था। प्रतिदिन जाम की स्थिति हो रही थी। कांटाटोली में फ्लाईओवर का निर्माण होने से मेन रोड में वाहनों को लोड बढ़ गया है। इस वजह से निगम और ट्रैफिक पुलिस के द्वारा विशेष अभियान चलाया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.